उदासी या डिप्रेशन एक सामान्य लेकिन बहुत गंभीर बीमारी है, जो आपकी भावनाओं, आपकी सोच और आपके व्यवहार को नकारात्मक या नेगेटिव रूप से प्रभावित करती है। डिप्रेशन में आप उदास महसूस करते हैं और सभी रोज़मर्रा गतिविधियों या डेली एक्टिविटीज़ में रुचि खो देते हैं, जिनमें आप पहले आनंद लेते थे। जैसे कि आपका रोज़ का कामकाज, अपना ख्याल रखना, एक्सरसाइज या व्यायाम करना, समय पर खाना या सोना, दोस्तों से मिलना, सैर पर जाना या फिर कोई पिक्चर देखना। डिप्रेशन की बीमारी कई तरह की भावनात्मक या इमोशनल और शारीरिक या फिजिकल समस्याओं को पैदा करती है। डिप्रेशन में आप कोई भी उपयोगी या उद्देश्यपूर्ण काम करने में असमर्थ हो जाते हैं और ये काम छोटे से छोटे या आसान भी क्यों ना हो, जैसे कि सुबह उठकर दांत घसना या फिर नहाना या साफ कपड़े पहनना। डिप्रेशन में इंसान इतना भी नहीं कर पाता। डिप्रेशन की बीमारी हल्की या गंभीर हो सकती है। इस बीमारी को डिप्रेशन कहने के लिए आपको कम से कम दो हफ्तों तक लक्षणों का अनुभव होना चाहिए। याद रखिए, थायराइड की समस्या, ब्रेन ट्यूमर या विटामिन की कमी जैसी स्थितियों में भी डिप्रेशन के लक्षण दिखाई दे सकते हैं। इसलिए सबसे पहले सामान्य कारणों को ढूंढना और उनका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। इस समय दुनिया में हर 10 से 12 लोगों में से एक व्यक्ति को डिप्रेशन की बीमारी है। जीवन में छह में से एक व्यक्ति को यह बीमारी होने की संभावना या प्रेवलेंस रहती है। सोचो, आपके घर, बिल्डिंग, स्कूल, ऑफिस और परिवार में इसमें से कितने जनों को ये डिप्रेशन की बीमारी हो सकती है। यह बीमारी अनुवांशिक भी हो सकती है, मतलब कि यदि आपके माता-पिता को हुई हो या आपके परिवार में किसी को हुई हो तो आपको भी इस बीमारी होने की संभावना बढ़ जाती है। संशोधन बताता है कि हर तीन में से एक स्त्री को डिप्रेशन है। यह बहुत बड़ी संख्या है। आपके लिए ये समझना ज़रूरी है कि साधारण उदासी और डिप्रेशन में फ़र्क है। आजकल जीवन के उतार चढ़ाव में उदासी होना एक बहुत सामान्य बात है, यह स्वाभाविक है, लेकिन डिप्रेशन स्थायी है। डिप्रेशन की उदासी आसानी से दूर नहीं होती, मानो जैसे चिपक जाती है। यह आपके जीवन के हर पहलू को प्रभावित करती है। जब यह बीमारी लग जाए तो आपकी दिनचर्या, खाना पीना, जागना, सोना, दोस्तों से मिलना, काम करना, व्यायाम करना, आपकी सभी मनपसंद एक्टिविटीज़ सब उलट-सलट हो जाती हैं।
आप बिना वजह गुस्सा हो सकते हैं, अकेला रहना पसंद करने लगते हैं, काम छोड़ देते हैं या फिर बीड़ी, सिगरेट, दारू या दूसरे व्यसनों का भी उपयोग करके उनकी तरफ ज़्यादा आकर्षित हो जाते हैं। ऐसा करने से शायद कुछ समय तक आपको उदासी से छुटकारा मिल जाए, लेकिन लंबे अरसे में ये सब आपकी डिप्रेशन की बीमारी को और भी बिगाड़ देते हैं। सौभाग्य से अन्य बीमारियों के जैसे डिप्रेशन के उपचार और इलाज हैं, आप उनका उपकरण करें। डिप्रेशन से मुंह ना फेरें, क्योंकि इससे छिपने से यह बीमारी ठीक नहीं होगी, बढ़ती ही जाएगी।